बारह जून की श्रद्धान में आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि पवित्रता की गुह्यता को जान, सुख शांति संपन्न बनने वाली महान आत्मा भवा। purity है तो सुख भी है और शांति भी है। आप इमेजिन करिए, ब्रह्मचार्य अगर भंग होता है, वैवाहिक जीवन में ही अगर ब्रह्मचर्य भंग होता है या एक पुरुष किसी और तरफ देखना शुरू कर देता है या एक स्त्री किसी और तरफ देखना शुरू कर देती है क्योंकि वह संतुष्ट नहीं है और वो काम विकार से ही या लोभ के कारण इच्छाएँ बहुत ज़्यादा हैं जो कि पूर्ति नहीं कर पा रहा संबंध, तो किसी और की तरफ अगर वो अपनी आशाएँ इच्छाएँ बढ़ानी शुरू करती हैं तो वो पवित्रता के कारण सुख और शांति जो संबंध में था वो भंग हो जाता है। परमात्मा हमें उससे भी और आगे लेके जा रहे हैं। सिर्फ एक स्त्री पुरुष के संबंध नहीं, लेकिन जीवन में सारे मनुष्य आत्मा के साथ में जो संबंध है, हमारे इम्प्योर thoughts के कारण वो हमारे शांति को भंग कर देते हैं और सुख को भी भंग कर देते हैं। तो पवित्रता की गुह्यता को जानना, तो पवित्रता सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं है। यस, ब्रह्मचर्य हमें हेल्प करता है हमारे वैवाहिक जीवन को हमें संपन्न बनाने के लिए, लेकिन पवित्रता की गुह्यता को जान सुख शांति संपन्न बनने वाली, सुख भी और शांति भी मिलेगी जब हम प्योर बनेंगे। महान आत्मा भवा, पवित्रता के शक्ति की महानता को जान, पवित्र अर्थात पूज्य देव आत्माएँ अभी से बनो, ऐसे नहीं कि अंत में बन जाएँगे, यानी कि विनाश होने से पहले महा विनाश जब होगा उस समय हम जो करना है हम फटाफट अपने आप को चेंज कर लेंगे। हम कलयुगी बिहेवियर से क्रोध अभी इस्तेमाल कर लेते हैं, जब विनाश होगा तो हम उस समय शांत हो जाएँगे, या अभी हम बहुत लोभी बन जाते हैं, जब विनाश होगा तो वैसे भी सब कुछ चले जाना है तो अभी तो एंजॉय तो कर लो ना। परमात्मा कहते हैं बहुत समय के संस्कार बनाने, प्रैक्टिस बनानी है, लास्ट मिनट पे नहीं होगा। जब लास्ट मिनट में अगर हमारी तैयारी नहीं होती और हम पेपर के सामने बैठे होते हैं, एग्जाम पेपर के सामने, तो हमारी हालत कैसी होती है आपको पता है। तो ये है जीवन का पेपर, वो मैथमेटिक्स साइंस का या किसी आईएएस का पेपर नहीं है जो कि सिर्फ एक जन्म का है, लेकिन ये जीवन का पेपर है। इसलिए परमात्मा कहते हैं ये बहुत समय की जमा की हुई शक्ति अंत में काम आएगी। purity की शक्ति बहुत समय तक काम विकार से अपने आप को बचा के रखा, बहुत समय तक अपने आप को और के प्रति अशुभ भावना, अशुभ कामना से दूर रख करके शुभ भावना, शुभ कामना में अपने आप की प्रैक्टिस करके रखी अपने, चाहे कैसी भी सिचुएशन आ जाए। ये बहुत समय का जमा हुआ ये जो प्रैक्टिस है वो है शक्ति के रूप में बन जाता है, वो काम आएगा। पवित्र बनना कोई साधारण बात नहीं है। ब्रह्मचारी रहते हैं, पवित्र बन गए हैं, लेकिन पवित्रता जननी है, चाहे संकल्प से। अब देखो, सिर्फ काम विकार नहीं, सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं, संकल्प से, चाहे वृत्ति, एटीट्यूड से, वायुमंडल से। अब purity का आपको बहुत ही सिंपल उदाहरण देता हूँ, बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बंगाली, मद्रासी, पंजाबी, मोहम्मडन, ये जो भी हम सोचते हैं ये इम्प्योर thoughts हैं। परमात्मा कहते हैं वो रोल है, आपको देखना है सोल को। अगर आप रोल को देखोगे तो आपके अंदर अपवित्र संकल्प आएँगे, लेकिन अगर आप सोल को देखोगे तो आपके अंदर प्योर thoughts रहेंगे।
क्योंकि आप डिटैच होकर के देखोगे उनके रोल से। वो भल अपने रोल को रोल मानते हैं, अपने आप को सोल नहीं मानते, लेकिन हम उनको सोल समझ करके, अपने आप को सोल समझ करके उनको सोल समझें और उनको रोल से अलग करके देखें तो हम उनके अंदर मासूमियत देखेंगे, क्योंकि वो बॉडी कॉन्शियस में है। तो इसलिए हमारी वृत्ति भी चेंज हो जाएगी, हमारे संकल्प भी चेंज हो जाएँगे, प्योर हो जाएँगे। वायुमंडल से, वाणी से भी अगर हम purity रखते हैं, संपर्क से सुख शांति की जननी बनना, इसको कहते हैं महान आत्मा। तो हमारे संकल्प भी हमारे प्योर हो, वृत्ति भी प्योर हो, वायुमंडल को भी प्योर करें हम, ये नहीं कि हम खुसर पुसर करें एक दूसरे के बारे में, गलत सोचें, गलत बोलें, वाणी से शुद्ध बोलें, क्रोध में आते हुए गंदे thoughts, गंदे वर्ड्स ना बोलें, संपर्क से सुख शांति की जननी बनना। संपर्क में जब आते हैं औरों के प्रति तो कैसे बात करते हैं, किसी को नीचा दिखाना बोलते हैं, कुछ लोग होते हैं ना, आप उनके बोली ऐसे होते हैं कि किसी को नीचे दिखाना, ये भी इम्प्योरिटी है। तो जो ऐसी आत्मा होती है वो खुद ही सुख शांति में नहीं होती है, इसको कहते हैं महान आत्मा। omshanti.